Hello everyone, PreetBiology YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग स्टडी करेंगे गंधमर्दन आंदोलन के बारे में। जिस तरीके से पर्यावरण को बचाने के लिए और सारे आंदोलन चले थे, जैसे कि कौन सा था, चिपको मूवमेंट था, अपिको मूवमेंट था, नर्मदा बचाओ आंदोलन था, ठीक है, साइलेंट वैली में भी हुए हुआ था। तो बहुत सारे आंदोलन जो हैं चले थे, प्रकृति को बचाने के लिए लोगों ने किए थे, ठीक है। तो वैसे ही ये भी एक क्या है, आंदोलन आंदोलन है जो कि इन्वायरमेंटल इश्यूज पर है। सबसे पहले तो ये जाइए जानिए कि गंधमर्दन है क्या। तो गंधमर्दन क्या है, bauxite समृद्ध पहाड़ी श्रृंखला में से एक है। पश्चिम उड़ीसा में जब जाएंगे आप तो वहाँ पे आपको बहुत सारी पहाड़ी श्रृंखला मिलेगी, देखने को मिलेगी। वहाँ पे एक गंधमर्दन भी है जहाँ पे कि पता चला कि वहाँ पे bauxite है, ठीक है। तो पश, जो पश्चिम उड़ीसा है वहाँ के ये स्थित कहाँ पे है, पक्ष पश्चिम उड़ीसा के संबलपुर और बोलांगीर क्षेत्र में ये गंध गंधमर्दन पहाड़ी श्रृंखला स्थित है। ये यहाँ पर क्या है, इसका कुछ आप हिस्ट्री जान लीजिए जो कि ज़रूरी है जानना इस आंदोलन को जानने से पहले। वो ये है कि इस क्षेत्र में आदिवासी और किसानों द्वारा अपनी माँ के रूप में माना जाता है, जो उन्हें भोजन, जलाऊ लकड़ी, चारा, खेती और पीने के उद्देश्य के लिए पानी प्रदान करती हैं। तो यहाँ पे जो आदिवासी रहते थे, जो किसान रहते थे, ठीक है, अभी भी रहते हैं, ये हम उस समय की भी बात बता रहे हैं कि यहाँ पे क्या होता था, वो अपनी प्रकृति को माँ की तरह मानते थे, क्योंकि वो प्रकृति उन्हें भोजन देती थी, जलाऊ लकड़ी और खेती, पानी सब कुछ दिया करती थी। तो जिस तरह एक माँ अपने बच्चे को भोजन देती है, ठीक है, सारी सुविधाएं देती हैं, ठीक है, एक आसरा होता है माँ का बचपन में, ठीक उसी तरह जो है आदिवासी और किसानों के लिए भी वो जगह क्या थी, बहुत ही इम्पोर्टेंट थी। जैसे हम आज भी नहीं चाहेंगे कि जो हमारा गांव है वहाँ के बगीचे जो हैं, जहाँ से हम लोगों ने बचपन में जामुन खाए हैं, आम खाए हैं, अमरूद खाए हैं, ठीक है, वहाँ से लकड़ियाँ हम लोगों ने तोड़ के जलाई हैं, खेतों से भी हम लोगों ने गोभी खाए हैं, मटर खाए हैं। हम नहीं चाहेंगे कि वहाँ की जो प्राकृतिक जो खूबसूरती है, जो संसाधन है, वो ख़राब हो। ठीक उसी तरह वहाँ के जो आदिवासी और किसान भी नहीं चाहते थे कि वो ख़राब हो। गंधमर्दन पहाड़ी में 22 धाराएं और 150 बारहमासी झरने हैं। बारहमासी झरने यानी कि वो साल भर जो है वो झरने बहते रहते हैं। कितना खूबसूरत होगा वो जगह, है ना। अगर किसी ने देखा है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं हम लोगों को, हम तो नहीं घूमे वहाँ पर, तो कितना सुंदर होगा आप जान सकते हैं। धारा का पानी पौधे स्थानीय पारिस्थितिक पैटर्न के अभि अभिन्न अंग है। तो वहाँ का जो इकोसिस्टम है, इकोसिस्टम में दो तरह के कंपोनेंट होते हैं, एक होता है बायोटिक, एक होता है एबायोटिक कंपोनेंट होता है। तो जो वहाँ की धारा है और ये जो पौधे हैं वहाँ का क्या है, इसकी क्या है, कंपोनेंट है। इस क्षेत्र के जातीय संरचना की अगर बात करें, वहाँ कौन कौन सी जातीय पाई जाती हैं, तो वो कौन से हैं, गौड़ है और बिंझल है, कंधा है और जैसे आदि जो वासी, आदिवासी जो समुदाय है वो बहुसंख्यक है, बहुत मात्रा में है, जबकि जो कुल्टा है वो क्या है, संख्यात्मक प्रमुख है। स्थानीय लोगों के सामाजिक सांस्कृतिक जीवन प्रक्रिया गंधमर्दन पहाड़ी नरसिंहनाथ हरि मंदिर मंदिरों से जुड़ी है। मतलब वहाँ पे बहुत सारे मंदिर हैं जिनकी वैल्यू कौन जानेगा, वहाँ के स्थानीय लोग जानेंगे। जैसे आप अपने गांव का आपका कोई फेमस मंदिर होगा, ठीक है, तो उसको आप जानते होंगे। आप कभी भी नहीं चाहेंगे आज भी आने वाले समय में भी कि आपके बच्चे जब वहाँ जाएं तो उसका जो अस्तित्व है अस्तित्व है वो ख़राब हो। वैसे वहाँ के लोग भी नहीं चाहते थे। तो ओवरऑल जो गंधमर्दन पहाड़ी क्षेत्र के जो लोग हैं लोग हैं और जो हुआ करते थे, वो उनके लिए क्या है, ये एक ये सांस्कृतिक क्षेत्र है, ठीक है। कौन सा, यही जिस गंधमर्दन हम लोग पहाड़ी श्रृंखला की बात कर रहे हैं उसकी, ठीक है। उसके बाद क्या दिया है कि गंधमर्दन पहाड़ियों में 9.6 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में 213 मिलियन टन का अनुमानित bauxite जमा है। ऐसा अनुमान लगाया गया कि इतना जो संख्या में bauxite वहाँ पे जमा है। अब आपको पता है, जब बड़ी बड़ी कंपनियों को पता चलता है कि प्रकृति में कहीं पर, मतलब कहीं पर इंडिया में, हम अपनी इंडिया की बात करते हैं, इंडिया में जो है पता चला कि कोई चीज़ है यहाँ पे मौजूद है, कहीं भी है, वो वहाँ पे क्या करते हैं, अटैक करते हैं। कंपनियों के पास पैसा होता है, ठीक है, ताकि अब वो क्या करेंगे, वहाँ पे एक अपना प्रोजेक्ट बनाते हैं, एक प्लांट लगाते हैं और उससे पैसे कमाते हैं। और ये जो कंपनियाँ होती हैं ये साथ में किसके साथ साझा कर लेती हैं, गवर्नमेंट के साथ कर लेती हैं। और फिर ये कंपनी और ये जो गवर्नमेंट जो होती है, ये दोनों मिलके लोगों को, कहना तो नहीं चाहिए, बेवकूफ़ भी बना देती हैं। अगर लोग अपनी बात ना रखें, चुप बैठ जाएं, तो वाकई में पर्यावरण का बहुत बड़ा नुकसान होगा, ठीक है। तो बालको के पास पैसा था। बालको क्या है पहले तो ये भी जान लिया, बालको क्या है, ये एक कंपनी है जिसका नाम है भारत एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड, ठीक है। इनके पास बहुत पैसा था, ये निवेश करना चाहते थे, इन्वेस्ट करना चाहते थे गंधमर्दन पहाड़ियों की खुदाई में, क्योंकि उनको क्या वहाँ से निकालना था, उनको निकालना था bauxite, और उस bauxite से खूब पैसे कमाने थे, ठीक है। इसके लिए इन्होंने इकतीस दशमलव दो शून्य करोड़ और नियमित आधार पर 500 व्यक्तियों के अनुमानित रोजगार ठेका मजदूरों के रूप में तीन हज़ार व्यक्तियों का सृजन किया। इन्होंने क्या किया कि इतना पैसा लगा के इतने लोगों को हम क्या करेंगे, रोजगार देंगे। इसके अलावा मतलब वहाँ के लोगों को ये रिझाना शुरू किए, क्योंकि भाई अपनी दाल इनको गलानी थी, तो जब ये अपनी दाल गलाएंगे तो जाहिर सी बात है इनको कुछ कुछ क्या कर देना होगा, जो पर्क होता है लालच देना होगा वहाँ के लोगों को, ताकि वो लोग लालच में आके उनको अपना काम करने दें, जो प्लांट वो लगाना चाहते हैं या जो वो काम करना चाहते हैं, जिन जिस पे भी उनका प्रोजेक्ट है। तो उन्होंने क्या बोला कि हम जो है 25 किलोमीटर रेलवे लाइन बनाएंगे, क्योंकि भाई पहाड़ पे तो रेलवे लाइन होगी नहीं, उतने अच्छे अस्पताल नहीं होंगे, स्कूल नहीं होंगे, वहाँ पे सामाजिक वानिकी नहीं होगा, ठीक है, उतना बढ़िया जहाँ पे कि मतलब यहाँ तक की बात करें स्कूल तक की, तो ये सब नहीं होंगे। तो ये कहे वहाँ के लोगों को इस चीज़ का लालच देते हैं। और ये राज्य को भी बोले कि एक करोड़ की रॉयल्टी भी प्रदान करेंगे, इस तरह लोगों को वो बोले। और सामाजिक वानिकी के तहत वृक्षारोपण भी करेंगे। तो उन्होंने कहा है कि हमें अपना काम करने दीजिए बालको वालों ने, बदले में हम जो है आपको ये, ये सारी चीज़ें देंगे, स्कूल कॉलेज ये सारी चीज़ें खोलेंगे। तो जुलाई 1985 में बालको के पहले विस्फोट ने 800 साल पुराने मंदिर नरसिंहनाथ को क्षतिग्रस्त कर दिया, जिससे मंदिर और उसके गरुड़ स्तंभ में भौतिकी दरार आ गई। सोचिए, चुप्पे चुप्पे इन लोगों ने तो बोल दिया हम ये ये चीज़ करेंगे, लेकिन एक ब्लास्ट किए, ब्लास्ट करेंगे तभी इनको मिलता bauxite, और उसमें क्या चीज़ नुकसान हुआ, बहुत ही हमारा जो सांस्कृतिक जो चीज़ है, 800 साल पुराना एक मंदिर नरसिंहनाथ जी का, इन्होंने वहाँ के गरुड़ स्तंभ की जो भौतिक दरारें हैं, जो दीवारें हैं, वहाँ के ढांचे को बर्बाद किया, मंदिर को बर्बाद किया, कहीं ना कहीं से मतलब क्षतिग्रस्त किया। शुरुआती दिनों में बालको ने सड़क रोपवे के निर्माण के रूप में निर्माण के रूप के लिए साठ हज़ार पेड़ों को काटा। अब बालको ने सड़क और रोपवे, अब ये भैया इनको आना था जाना था, ठीक है, अपना रास्ता बनाना था, तो इन्होंने साठ हज़ार पेड़ों को काटा। सोचिए, एक पेड़ अगर आप लगाएंगे तो न जाने कितने साल में वो बड़ा होके अच्छा खासा इन्वायरमेंट को ऑक्सीजन देगा, वहाँ पे पशु पशु नहीं, वहाँ पंक्षियाँ रहेंगी, पॉलिनेशन होगा और पेड़ होंगे। तो साठ हज़ार पेड़ यानी कि वो भी हमारी एक धरोहर है, है ना। हम आज अगर लगा भी देना पेड़ इतने संख्या में, कहाँ लगाएंगे? लगाने के लिए तो बहुत जगह है, लेकिन बचेंगे नहीं, लोग उसको उखाड़ के फेंक देंगे जब लोगों के सामने आता है तो। तो ये अकेले एक bauxite को लेने के लिए, अपने स्वार्थ के लिए इतने सारे पेड़ पेड़ों को काटा, जो पेड़ जो हैं बर्ड्स के लिए बहुत ही ज़रूरी थे, और पॉलिनेशन होके और उससे क्या होते, और ट्रीज़ आगे बनती जो कि हमें ऑक्सीजन देती, जो कि हमारे ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट को क्या करती, कहीं ना कहीं से कम कर दी, तो इतना सारा नुकसान किए। सिर्फ पेड़ नहीं, पेड़ों से जुड़ी इन सारी चीज़ों का नुकसान किए, ओवरऑल क्लाइमेट को डिस्टर्ब किए। क्षेत्र के आदिवासी लोगों ने वन पौधों को दिव्य प्रतीकों के रूप में संरक्षित किया था और उन्हें अपने कुलों की कुल देवता के रूप में संरक्षित किया था। आपने देखा होगा कि बहुत सारे पेड़ों की पूजा की जाती है, पीपल की, नीम की, और बहुत सारे पेड़ होते हैं, समी की, है ना। तो इसी तरह आदिवासी भी उन्हें भी अपने कुल देवता के रूप में संरक्षित किए हुए थे। इसलिए बालकों द्वारा वृक्षों का नाश उनकी संस्कृति और समाज के लिए खतरा माना गया। अब ऐसा ब्लास्ट के बाद जब उन्होंने उनको समझ में आया कि ये कहीं ना कहीं से उनकी संस्कृति और समाज को बहुत बड़ा खतरा है, वो भूल गए इन सारे फ़ायदों के बारे में। चलिए आगे पढ़ते हैं, आगे क्या लिखा है। आगे लिखा है कि जो एडवर्स इफ़ेक्ट था बालको का लोकल एग्रीकल्चर पे, वो क्या रहा। तो ये जो एड, एडवर्स इफ़ेक्ट रहा बालको का, वो कहीं ना कहीं लोगों में इन्वायरमेंट के प्रति कॉन्शियस हो गए वो, ठीक है, उन्होंने चेतना आ गई, ठीक है। उसमें क्या था कि मनभंगा गांव में 200 एकड़ भूमि की सिंचाई करने वाले दुर्गई धारा बालको टाउनशिप को पी, पीने का पानी के लिए आपूर्ति के लिए धारा पर एक लघु सिंचाई परियोजना के निर्माण के कारण प्रभावित हुई। साथ ही साथ सिंचाई पर, परियोजना ने एक बड़े आम के बाग और निजी सिंचित भूखंडों के जलमग्न कर दिया। देखिए अब ये अपना काम शुरू कर रहे थे, ठीक है। इन्होंने अपने पानी पीने के साधन के लिए क्या किया कि बहुत सारा नुकसान हुआ, एक बड़े आम का बाग खराब हो गया और एक जगह जो थी सिंचित जगह थी वो क्या हो गई, जलमग्न हो गई, डूब गई, ठीक है। और ये सब क्यों हुआ, क्योंकि इन्होंने पहाड़ियों पर क्या किया था, विस्फोट किया था। और झरने नहर जो थे जो साल भर बह रहे थे, 150 हम लोगों ने पढ़ा वहाँ पे बारहमासी झरने हैं, तो वो भी क्या हुआ, उन्होंने उसमें भी दरार दरारें आई, कृषि भूमि भी ये भी क्या हुई, इसमें मतलब गाद हो गई, अब उसमें खेती क्या होगी, वहाँ पे जोतना भी बहुत मुश्किल हो गया था। तो ये अपने पीने के पानी के साधन के लिए आम का पेड़ खराब किए, वहाँ पे जलमग्न हो गई चीज़ें, खेती करना मुश्किल हो गया। धीरे धीरे ग्रामीण पर्यावरण के बारे में जागरूक हो गए और उन्हें डर लगने लगा कि बालको परियोजना से उनकी कृषि वानिकी आधारित आजीविका खतरे में पड़ जाएगी। भाई उनकी आजीविका थी, वो स्कूल कॉलेज सब तो खोल देते, बच्चे जाते पढ़ने, लोग इलाज कराते, तो फ्री में तो कुछ भी नहीं होता ना, कहीं ना कहीं से पैसे देने पड़ते। तो अल्टीमेटली उनकी आजीविका कहाँ थी, वो तो इतने पढ़े लिखे नहीं थे कि वो जाते और कमाते बाहर शहरों से।
तो उनकी तो आजीविका यही थी, वो खेती करते और उससे पैसे जो है इकट्ठा करते और अपना भल भरण पोषण करते। तो उनको लगा कि भाई फ़ायदा क्या, ये, ये देखिए मतलब कहीं ना कहीं से इतना नुकसान, जिसके फलस्वरूप स्थानीय लोगों की शुरुआत आदिवासियों और किसानों से हुई और यह धर्म से के आधार से धर्मनिरपेक्ष आधार तक चला गया। तो अब धीरे धीरे लोग जागरूक हुए। स्थानीय लोगों द्वारा आंदोलन को बनाए रखने की लागत चावल के रूप में एकत्र की गई। देखिए आंदोलन जब होता है तो उसमें भी लागत चाहिए होती है, तो उसके लिए इन्होंने जो है लागत के लिए चावल के रूप में किया, एकत्र किया और लोगों को धीरे धीरे ये इकट्ठा किए, एक जगह जमा किए, ठीक है, लामबंद किया। और जो है इसके लिए गंधमर्दन सुरक्षा परिषद का गठन किया गया, ग्राम पंचायत और क्षेत्रीय स्तर पर किया गया। और जो भाई जो ग्राम पंचायत और क्षेत्रीय स्तर के जो लोग थे, फिर वहाँ पे वो क्या किए कि मैक्रो लेवल और माइक्रो लेवल पे सारे सेक्शन हर वर्ग के लोगों के अंदर ये बातें बताई, कहा कि देखिए ऐसा ऐसा बालकों के द्वारा किया जा रहा है और ऐसी ऐसे हमें नुकसान हो रहा है, हमें आवाज़ उठानी होगी, हमें ये चीज़ बंद करानी होगी, अदरवाइज़ हमारा जो आजीविका है ख़त्म हो जाएगी, हमारी सांस्कृतिक धरोहर समाज सब ख़त्म हो जाएगा। लोगों ने धीरे धीरे ये चीज़ें समझ में आई और कहीं ना कहीं से बालकों ने भी क्या किया कि जो आधुनिकीकरण की प्रक्रिया जो थी कि बालको आधुनिकीकरण कर रहा था, ये लोगों को रास नहीं आई। लोगों को लगा ये तो एक धोखा है, हमारी संस्कृति और प्राकृतिक संसाधन जो है छीने जा रहे हैं। तो फाइनली क्या इसका रिज़ल्ट हुआ कि जो आंदोलन लोग मिल के ये किए, तो उससे जो बालकों ने जो खनन करने का सोचा था आगे, वो वहीं पर स्टॉप हो जाता है, ठीक है, रोक दिया जाता है। ये गंधमर्दन आंदोलन जो है वो मैंने कहीं पढ़ा था कि 1983 में लिखा था कि ये चला था और कहीं कहीं 1980s करके लिखा था कि चला था, ठीक है। तो अगर ये ऑप्शन आता है 1983 तो यहाँ पे ये सही होगा। 80s यानी कि आंदोलन एक साल दो साल तो होता नहीं है, तो कई साल भी चल सकते हैं ना, एक एक साल का तो कोई होता नहीं है कि एक ही साल हम कह दें कि इस साल हुआ ख़त्म हो गया, ठीक है। तो ऐसा जहाँ जहाँ तक मैंने जानकारी ली है ये चीज़ लिखी हुई है। और फाइनली जो है तो इस आंदोलन से हमें क्या पता चलता है, हमने क्या इसे सीखा, वी हैव लर्नड. हम लोगों ने ये सीखा कि बालकों ने लोगों के बीच, भले वो मॉडर्नाइजेशन कर रहा था, लेकिन ये लोगों के बीच में विश्वास नहीं जीत पाया जो वहाँ के लोकल लोग थे। यहाँ तक कि उन्होंने एक संवाद भी स्थापित नहीं कर पाए, वो नहीं ये चीज़ कर पाए कि आपकी इकोनॉमी को फ़ायदा होगा, इकोलॉजी को थोड़ी फ़ायदा होगी, अपने ये फ़ायदे से भी वहाँ के लोगों को रिझा नहीं पाए। उल्टा क्या हुआ, लोगों का इंटरेस्ट जो है इससे हट गया, जो भी उन्होंने सुविधाएं वो दिखा रहे थे।
दूसरे बात क्या इससे जो है हम लोगों ने सीखा कि गंधमर्दन माइनिंग लोगों में क्या है कि अपनी जो क्षमता है, ठीक है, उस उस पर उन्हों उन लोगों ने विश्वास हुआ और वो जो इन्वायरमेंटल इश्यूज़ हैं उसको लेके वो जागरूक हो गए। और आंदोलन ने यह रास्ता दिखाया है कि अगर लोग एकजुट हों तो अपने सामूहिक विकास से पर्यावरण के अनुकूल विकास, इसी अनुकूल विकास को क्या बोला जा रहा है, एनवायरमेंटली फ्रेंडली जो डेवलपमेंट है का निर्माण और पुनर्निर्माण कर सकते हैं। मतलब अगर हमको विकास करना भी है तो वो विकास कैसा होना चाहिए, एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना चाहिए। और ऐसा हम कब करेंगे, जब हम लोग एकजुट होके ऐसा काम करें तो, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा संदेश इस वीडियो से आप लोगों को मिला। होप कि आपको सारी बातें बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। इस पे आपको मैटर बहुत ही कम मिलेगा, यूट्यूब पे भी बहुत ही कम मिलेगा और साथ ही साथ गूगल करने पे भी उतना नहीं मिल रहा है। तो मैंने ढूंढा और एक वीडियो बनाई ताकि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी हो जाए, आप इस आंदोलन को समझें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, समझ आई तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के बीच में। और अगर तक अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो को पूरा देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.